हाई फ्रेंट रिमा चैनल में आपका स्वागत हैं आज हम आपको आपके घर में तूटे हुए चरपाई जो कि बेकार पड़ी रहती हैं आप उसको फिक देते हो तो उसको बेहत्री सरीके से उसको यूज में कैसे लाया जाये उसके लिए मैंने एक वीडियो बनाया है अगर म सरो तरप से जैसे मैंने देख लिए खोल दिया है खोलने के बाद आपके घर में दो-तिन में सारी लगेगी पुरानी और आपके घर में दो-तिन सारी हो तो उसको यूज मिला सकते हैं तो देखिए प्लीज पैसे इसको बनाएंगे दोस्तो ये पुराना तारी है अब इसको क्या करना है इसको तीन भागों में काटना ज्यादा पतला पतला नहीं नहीं तो ये तूट जाएगा तो इसको इतना इतना पे दो-दो विच्चे पे तीन भागों में काटके फार लेना है यहां से भी काटके फार लेना है बेखिए दोस्तो अब इसको काटके हुआ हुआ है हुआ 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 है हुआ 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 ह कर दो कर दो कर दो तीन भावो में चरी को आदिये और ये तीन भावो में इसको काट दिये अब इसको फैसे चर्पाई पर लगाना है यह देखिए तो फैंड इस तरीके से तरीकों फार के आप इसमें लंबा करके ऐसे मुर्मुर के लगा लेना है इस तरीके से देखिए फैसे निचे से लगाया गया है देखिए इस तरीके से आपको चर्पाई में इसको लंबा लंबा करके इसको गुमा गुमा कर लगा देना है अब इसको चौलाई यह जो है यह वाला भाग और उधर वाला में यह इतना पतला पतला तरीका काटा हुआ है इसमें दो भाग कर दीजिए दो भाग करके फिर इसको ऐसे लंबा लंबा करके इसकी बिनाई कर दीजिए और दू है अँवा अशे है कर दो झाल झाल